हेलो फ्रेंड्स मैं हुँ आपका दोस्त अभ्य इंगोले वेलकम टू माय यूटूब चैनल अभी कॉम्पूटर सो फ्रेंड्स प्लीज हमारे चैनल को सस्क्राइब और लाइक कीजिए कुछ नया सिखे विडियो इंजॉय कीजिए हेलो फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे पास्पोर्ट साइज फोटो फोटोशॉप में कैसे बनाते हैं सबसे पहले हमें फोटोशॉप में जाना है फोटोशॉप ओपन करना है उसके बाद हमें जो पास्पोर्ट बनाना है वो इमेज हम ओपन करेंगे जो पास्पोर्ट बनाना है वो इमेज ओपन करेंगे इसके बाद क्रॉप टूल से हम इमेज को क्रॉप करेंगे उससे पहले वीड्स डालेंगे 1.5 इंच हाइट डालेंगे 2 इंच रिजोलुशन होगा हमारा दोसो इसके बाद इमेज को क्रॉप करेंगे उसके बाद हम सिलेक्शन टूल्स लेके इमेज को सिलेक्शन करेंगे यह सिलेक्शन कॉर्नर छोड़के हम सिलेक्शन करेंगे उसके बाद सिलेक्ट मेनू में जाके इनवर्स सिलेक्टेड इनवर्स सिलेक्शन करेंगे उसके बाद इडिट मेनू में जाएंगे क्लेर आप्शन पे क्लिक करेंगे यह हो गया हमारा पास्पोड उसके बाद इडिट आप्शन पे जाके हमें stroke देना है stroke देंगे हम 2 pixel color black उसके बाद यहां हमारा password size photo तयार है simply आपको इसको फिर से select all करना है select all करने के बाद edit में जाके define pattern define pattern option पे click करना है उसको नाम देना है उसके बाद ok प्रेस करना है simply ok करने के बाद हमें file menu में जाना है new file लेनी है new file file name कुछ भी डाल सकते आप preset size custom custom में डालेंगे हम 1200 width pixel 800 height pixel and resolution डालेंगे 300 ओके उसके बाद edit option पे click करेंगे edit option के बाद हम fill में जाएंगे fill fill में जाके हमें जो pattern save किया था उस पे click करेंगे और ok बटन पे click करेंगे जी हाँ दोस्तों अब हमारा passport ready है इसको save करेंगे या आप print भी कर सकते ok guys photoshop में passport बनाने का यह सबसे आसान तरीका था thank you for watching करेंगे ट दोस्तों टोस्तों खिलुछ reasonably करेंगे